नमस्कार दोस्तों मैं वह अनिटा सर्मा मेरे चैनल की चानावनिता शर्मा में आप सबुकत असवार थें दोस्तों इससे पहले भी मैं आपके सामने एक बार आई थी आज मैं फिर आपके सामने आई हुँ कोई recipe लेकर कि अपने आपको बहुत ही रोकने की कोशित की लेकिन उठे रहा नहीं गया मैं कि अपके सामने एक बार फिर आई हूं बस यहीं एड़वाइस देने को सायध आपको मेरी एड़वाइस पसंद आया या ना आय अगर ना आय तो मैं आपसे माफी माँगती हूं माफी चाहती तो हम उपर वाले को याद करते हैं उसी तरह अभी संसार पर बहुत भ्यांकर विपता की घड़ी आई है यह करवोना वायरस जो है हम लोगों को देश में सारे लोगों के में हातार मचा दिया है तो ऐसे आफ़त की धड़ी में हम लोगों को उपर वाले को याद करना है जब कोई नेता से हम लोग मिलने जाते हैं तो उसके वाच में हम लोगों के मिलने नहीं देते हैं तो हम लोग जिलुस निकालते हैं जिन्दा बार के नारे लगाते हैं तो अंत में हार कर नेता को बहर आना करता है उसी तरह हम सारे लोग देश वासी उपर वाले को इस तरह से याद करेंगे चाए हो हिंदु हो चाए मुस्लीम हो चाए सिको चाए हिसाई हो हम पूरे देशवासी मिलकर उपर वाले को याद करना है और उसी तरह जैसे दीता को बुलाने के लिए जिन्दावाद के नारे लगाते हैं उसी तरह हम लोगों को रात दिन उपर वाले को याद करना है तो उपर वाले जो हैं उनको जिस तरह नेता को बाहन निकलना पड़ता तो आभी ऐसे हलात से बचने के एक मात उपाय है हम लोगों को रात दीन ऊपर वाले को याद करना है जब हम लोग छोटे बच्चे रहते हैं तो माता पीता हम लोगों की दवाई भी करते हैं और जाड़ भूख भी करते हैं तो अभी हम लोगों को दवा और दुआ दोनों की आफ सकता है डॉक्टर लोग तो हमारे हमारे हल करी रहे हैं साथ साथ हम लोगों को उपर वाले को याद करना है मैं आप लोगों से यही अपील करती हूँ सारे देशवासियों को यही अपील करती हूँ कि आप लोगों को सु संकर की घड़ी से बचा सकते हैं जिस तरह मोदी जी ने जब 2020 में ठाली बिजाकर और दिया जलाकर सब एक दिंट होकर संदेश दिया था लोगों ने उनका आग्या का पालन किया उसी तरह मैं आप लोगों से हां चोड़ किया यह कूल करती हूं कि अभी बहुत भ्यंकर कि अपने अपने धर्म के भर्वान को याद करें उपर वाले को याद करें उपर वाले ही हम लोगों को इस विमारी से चुटकागा दिला सकते हैं मैं और आपसे ज्यादा नहीं कहूंगी बस मैं आप लोगों को बस यह एक आसान और सहज उपाए बताना चाहती थी यही एक है जो हम लोगों को करोनावाईरस से दूर भगा सकता है नरोनावाईरस को दूर भगाने का ये बहुत सरल और सस्ता उपाय है तो दोस्तों अगर आपको हमारी यह एडवाइस अच्छी लगे तो आप कमेंट करके ज़रूर पताएंगे और अच्छी नहीं लगे तो हमें छमा करेंगे तो मैं आखरी बार मैं जाते जाते आप लोगों से एक वर फिस हांचों के अपील करती हूं कि अभी ऐसे आफ़त की घरी में हम लोगों को सुबहरे साम इनो वक्त जैसे मुस्लिम हाय लोग पांच वक्त के नमास पढ़ते हैं उसी तरह हम लोगों को दिन रात उपर वाले से यही विंति करना है, है इस बार हम लोगों को इस संकर से मुक्ति दिलाओ, तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में, अगली वीडियो में नहीं रेशिपी के साथ, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों भाई बेहनों को मे अजरा, नमस्कार